तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ रिमोट कंट्रोल में स्कूल बस। रिमोट कंट्रोल में यहाँ पे बस है, देखिए पूरी रेड कलर में है, यहाँ पे लिख है और हम लाए हैं इसमें ग्रीन कलर में लिखा है स्कूल बस थ्री लाइट। इसमें one point double two scale की है बस है, थ्री डी लाइट है, टाइप सी चार्जिंग पॉइंट है, इनबिल्ट बैटरी आती है, हमें बैटरी निकालने की ज़रूरत नहीं है इसमें। यहाँ पे सब इसके फंक्शन वगैरह दिया गया है, थ्री डी में फोटो दी। यहाँ पे इसका रिमोट है, सिंपल सा रिमोट है, फॉरवर्ड बैकवर्ड ही फंक्शन है, लेफ्ट राइट का इसमें फंक्शन नहीं है। यहाँ पे कार कैसे हमें चार्जिंग लगाना वो सब दिया गया है। B I S approve product है, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। तो चलिए दोस्तों ये सिंपल सी स्कूल बस को हम ओपन करके चेक करते हैं कैसे ये वर्क करती है, कैसी क्वालिटी है, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, कैसे पूरा इसका सिस्टम है, वो सब मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों आगे वीडियो में। तो वीडियो एंड तक देखते रहिए दोस्तों। वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसे ही टॉयज के वीडियो हम आपके लिए लाते रहे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे ये स्कूल बस को मैं रख देता हूँ। ये आ गया अपना कटर, इससे मैं इसको पहले ओपन कर लेता हूँ। यहाँ से ये बॉक्स में से बस को निकाल देता हूँ। देखिए ये आ गया अपना टाइप सी पोर्ट है, इसमें टाइप सी पोर्ट आता है ये, तो इतना बड़ा केबल आता है। यहाँ पे ये बस आ गई हमारी, सिंपल सी बस है। देखिए आगे पीछे है, ये व्हील्स में लेफ्ट राइट नहीं ले रहेगा, ये फ्री व्हील्स है। यहाँ पे यहाँ पे इसका टाइप सी का जो पोर्ट है उसका चार्जिंग का पॉइंट आ गया ये, और यहाँ पे आ गया इसका ऑन ऑफ का बटन। तो यहाँ से हम ये बस को ऑन ऑफ कर सकेंगे। पहले इसको रख देता हूँ। और ये आ गया अपना काफ़ी ओल्ड टाइम, मतलब बहुत पहले टाइम पे जो रिमोट आते थे आरसी कार में, ऐसा ये रिमोट है सिंपल सा। यहाँ पे इसकी दो नॉन रिचार्जेबल बैटरी आती है। ये आगे पीछे ओनली आगे पीछे का ही फंक्शन है, इसमें कुछ लेफ्ट राइट का फंक्शन नहीं है। तो यहाँ पे बस को मैं स्टार्ट कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए इसमें लाइटिंग हो रही है अंदर, ये देखिए आगे पीछे। तो बस की स्पीड तो काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ पे थोड़ा सा चला के देखता हूँ, ये आगे है, ये पीछे है, आगे पीछे। तो चलिए दोस्तों ये बस ऐसे वर्क कर रही है। तो आगे मैं आपको ये बस पूरी चला के दिखाता हूँ। दूसरी आरसी कार के साथ इसकी रेस लगाऊंगा, टक्कर लगाऊंगा, फाइट लगाऊंगा, सब इसका वेट कैरी के कितना कर सकता हूँ, सब आगे वीडियो में आपको दिखाऊंगा दोस्तों। तो एंड तक वीडियो देखते रहिए दोस्तों। यहाँ पे बस को हमने रख दिया, अभी इसको चला के देखते हैं कितनी स्पीड है इसकी। देखिए दोस्तों काफ़ी स्लो चल रही है ये बस, अभी स्पीड पकड़ ली है। आगे इसकी लाइटिंग हो रही है यहाँ पे।
तो यहाँ पे दोस्तों ये बस पलटी हो गई है, रफ सरफेस में आ गई। यहाँ पे चला के देखते हैं रफ सरफेस में, तो रफ सरफेस में नहीं चल रही है, थोड़ा फोर्स लगा रही है यहाँ पे। देखिए यहाँ पे रख देता हूँ इसको, रोड पे लेके आ जाता हूँ फिर से। देखिए रफ सरफेस में चल ही नहीं रही है, फिर भी ट्राई करते हैं थोड़ा आगे। तो यहाँ पे दोस्तों दूसरी जगह हमने ये रफ सरफेस है, थोड़ी सी मिट्टी वहाँ रख दिया। अभी देखते हैं चालू होती है, आगे चलती है कि नहीं। देखिए इसमें स्पीड पकड़ी, अभी नीचे रख देता हूँ। तो देखिए रफ सरफेस में इतना चल रही है। तो रफ सरफेस के लिए बस सही नहीं है, फोर्स नहीं लगा रही है। देखिए थोड़ा थोड़ा चल रही है। तो यहाँ पे दोस्तों ये बस है वो रिमोट कंट्रोल से ज़्यादा तो मुझे फ्री में चलाने में मज़ा आ रहा है। यहाँ पे दोस्तों ये दो आरसी कार और ये स्कूल बस तीनों की रेस लगाते हैं हम, देखते हैं कौन आगे निकलता है। वन टू थ्री गो। देखिए हमारी बस तो स्टार्ट ही नहीं हुई है, वो फॉर्मूला रेसिंग कार काफ़ी दूर तक गई है, तो बस को धकेलना पड़ेगा यहाँ पे। यहाँ पे स्कूल बस और ये फॉर्मूला रेसिंग कार दोनों की रेस अभी लगाते हैं। देखिए बस आगे है, तो फॉर्मूला रेसिंग कार ने बस को काफ़ी आगे धकेल दिया है। यहाँ पे बस रुक गई है, तो हमारी ये कार यहाँ पे विनर होती है, बस यहाँ पे हार गई है दोस्तों, स्टॉप हो गई है। यहाँ पे ये कार भी काफ़ी स्लो हो गई है, तो बस की कंपैरिजन कर पाएगी। यहाँ पे दोनों की रेस लगाते हैं हम। तो यहाँ पे ये बस तो पूरा बंद ही हो गई है, बस यहाँ पे हमारी विनर हो जाती है। ये बस और ये येलो कलर की आरसी कार दोनों प्रॉपरली वर्क नहीं कर रही है, पर वर्क कर रही है हमारी फॉर्मूला रेसिंग कार एक नंबर वर्क कर रही है। तो अभी ये तीनों की फाइट लगाते हैं हम यहाँ पे। देखिए बस को पूरा आगे धकेल दिया है, डिवाइडर के पास ले जा रही है। यहाँ पे फॉर्मूला रेसिंग कार हमारी बस और ये कार को गिराने में कामयाब होती है कि नहीं वो देखते हैं। देखिए बस तो पलटी हो गई है यहाँ पे एक और बार।
काफ़ी ज़्यादा स्पीड है छोटी पैक। ये आ गई हमारी कार। तो ये स्कूल बस का वेट कैरी कितना कर पाती हो चेक करते हैं। उसके ऊपर हमने दो आरसी कार रख दी है, देखते हैं दोनों को कैरी करके चल पाती है कि नहीं। देखिए यहाँ पे उसके व्हील से वो थोड़े थोड़े हिल रहे हैं, यहाँ पे थोड़ा रिवर्स गई है तो वेट ये ज़्यादा हो जाएगा। यहाँ पे लाइटिंग हो रही है, देखिए दोस्तों अंदर भी लाइटिंग हो रही है। इसको ऊपर मैं करता हूँ, आप देखिए इसका फोर्स लग रहा है, ये चालू है एक नंबर। अभी देखते हैं, देखिए थोड़े से व्हील्स हिल रहे हैं यहाँ पे, तो ये वेट नहीं कैरी कर पा रही है, वेट ज़्यादा हो रहा है यहाँ पे। यहाँ पे बस और ये कार दोनों तो वर्क नहीं कर रही है, बट ये ज़्यादा स्पीड में चल रही है। देखते हैं ये कार है, ये दोनों कार को आगे कितना धकेल पाती है। देखिए दोनों को काफ़ी अच्छी तरीके से आगे धकेल रही है। अभी बस को लेके जा रही है आगे, काफ़ी दूर तक गई है, यहाँ पे स्टॉक हो गई है दोस्तों। तो यहाँ पे दोस्तों आपको ये स्कूल बस कैसी लगी वो हमें कमेंट में बताएं। अच्छी लगी और परचेस करना हो तो इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसकी प्राइस की बात करें तो 500 के आसपास इसकी मार्केट में प्राइस है, काफ़ी सस्ती है, इसलिए इसमें फॉरवर्ड बैकवर्ड ओनली फंक्शन है, लेफ्ट राइट का फंक्शन है। मैं इसकी रिव्यू दे दूँ तो इसकी क्वालिटी की बात करें तो ठीक ठाक इसकी क्वालिटी है, काफ़ी हल्की फुल्की है, ओनली फॉरवर्ड बैकवर्ड। ये सस्ता वाला मेले वाला रिमोट हमें इसके साथ पकड़ा दिया है। क्वालिटी में देखिए हम इसको चला रहे थे तो ऊपर का प्लास्टिक निकल गया है। एक बात सही लगी मुझे, type C port inbuilt battery दी गई है, वो सही बात है। बाकी स्पीड और सब काफ़ी ज़्यादा कम है। बाकी आपको परचेस करना हो तो इस लिंक में जाके आप प्राइस वगैरह चेक करके इसको परचेस कर सकते हैं दोस्तों। वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि ऐसे ही टॉयज के वीडियो हम आपके लिए लाते रहे दोस्तों।